Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं LT TET के प्रश्न पत्र को, ठीक है। इससे पहले हमने दो पार्ट्स को डिस्कस कर लिया है, अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो। तो जो पिछले वीडियो थे इसमें ये प्रश्न, ये वाला पेज छूट गया था जीके सेक्शन का, तो पहले उसे डिस्कस कर लेते हैं, बाकी को बाद में करेंगे। तो प्रश्न संख्या है एक सौ सैंतालीस, पूछा गया है भारत का बिस्मार्क कौन है। तो जो भारत का बिस्मार्क के तौर पे जाने जाते हैं तो ये होगा विकल्प सी, सरदार पटेल। इन्हें भारत के बिस्मार्क के तौर पर जाना जाता है। सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ अड़तालीस, जब भारत आज़ाद हुआ तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे विकल्प ए क्लीमेंट एटली, ये सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ उनचास, इसमें पूछा गया था त्रिपिटक किस किसका पवित्र ग्रंथ है? जो त्रिपिटक है ये बौद्धों का पवित्र ग्रंथ माना जाता है और इसकी भाषा थी पाली। अगला क्वेश्चन है एक सौ पचास, इसमें पूछा गया था हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन सी चीनी यात्री भारत आया था? तो जो हर्षवर्धन के समय में चीनी यात्री भारत आया था उसका नाम था ह्वेनसांग। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। ये चीनी यात्री थे और भारत आए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर हम व्याकरण के प्रश्नों को छोड़ देंगे, लिटरेचर को पहले देख लेते हैं। प्रश्न संख्या है छः, प्रयोगवाद के प्रवर्तक के तौर पर किसे जाना जाता है? तो जो प्रयोगवाद के प्रवर्तक के तौर पर जाना जाता है तो ये जाना जाता है अज्ञेय को। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। ये जितने भी प्रश्न हैं, जब हमने व्हाट्सएप में एक टेस्ट सीरीज चलाई थी, डेली टेस्ट सीरीज होती थी एक, तो उसमें हमने सब प्रश्न डिस्कस कर लिए थे। कोई भी नया प्रश्न नहीं है यहाँ पर दोस्तों, सारे पुराने ही प्रश्न हैं, ठीक है ना। हाँ, ये अवश्य बोल सकते हैं कि इस बार टेट के जो प्रश्न पत्र का लेवल हाई कर दिया था। पहले ये निम्न होता था, मतलब सिंपल सिंपल प्रश्न पूछे जाते थे, अब इनका लेवल कुछ हार्ड कर दिया गया था, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, तो देखिए ये बड़ा ही नया प्रश्न था ये वाला, इस तरह के प्रश्न पहले नहीं पूछे जाते थे, अब ये मिलान वाले प्रश्न टेट में भी पूछने शुरू कर दिए हैं। तो चलिए देख लेते हैं इन्हें। तो प्रश्न पूछा गया था, एक तरफ बोली है और दूसरी तरफ क्षेत्र, तो इनका हमने मिलान करना था, ठीक है। तो चलिए इनका मिलान कर लेते हैं। जिसने भी मुझे ये प्रश्न पत्र सेंड किया है, केशवा ने, तो उन्होंने ये प्रश्न गलत कर दिया है। मैंने उन्हें कितनी बार ये प्रश्न टेस्ट सीरीज में बताया भी था, इसके अलावा उन्होंने ये प्रश्न गलत कर दिया। तो चलिए देख लेते हैं इसका क्या मिलान होगा।
तो मिलान था जो अवधि होगा इसका बोली क्षेत्र था लखनऊ, ठीक है। फिर जो ब्रज था इसका बोली क्षेत्र था मथुरा, और जो खड़ी बोली है इसका बोली क्षेत्र था दिल्ली, और जो भोजपुरी है इसका बोली क्षेत्र था वाराणसी, ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ पर जो विकल्प सी बिल्कुल सही हो जाना था। अवधि का लखनऊ, ब्रज का मथुरा, और खड़ी बोली का दिल्ली और भोजपुरी का वाराणसी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, ओम जय जगदीश हरे आरती किसने लिखी थी? तो इस प्रश्न को भी हमने बहुत बार डिस्कस किया था। जो हमारी पाँच हज़ार वाली पाँच हज़ार प्रश्न की सीरीज है उसमें हमने दो चार बार इसे डिस्कस करा था कि जो ओम जय जगदीश हरे आरती है इसे लिखा गया है श्रद्धाराम फिलौरी के द्वारा, ठीक है। जो हिंदी का प्रथम उपन्यासों में माना जाता है इनका भाग्यवती उपन्यास, वो भी इन्हीं का ही उपन्यास है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है सोलह, इसमें पूछा गया था भक्ति काल की अवधि क्या है। तो जो भक्ति काल की अवधि है ये होनी थी तेरह पचहत्तर विक्रम से लेकर सतारह सौ विक्रम तक। तो केशवा ने ये प्रश्न भी गलत कर दिया है, तो यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाना था। अगला क्वेश्चन है सत्रह, नागरी प्रचारणी पत्रिका का प्रकाशन काशी से आरंभ हुआ था। तो बताना है कब आरंभ हुआ था, तो ये हुआ था अठारह सौ छियानवे में, ठीक है। ये भी हमने अपने टेस्ट सीरीज में डाला था प्रश्न, सारे प्रश्न हमने अपने टेस्ट सीरीज में डाले हुए थे लिटरेचर के, तो देख सकते हो कितनी महत्वपूर्ण हमारी टेस्ट सीरीज रहती है। तो जो नागरिक प्रचारणी पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? काशी से होता है। और कब आरंभ किया गया था? अठारह सौ छियानवे में। सत्रह का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अठारह, आज का प्रकाशन कब हुआ था? तो इस प्रश्न को भी हमने डिस्कस किया है। तो जो आज है इसका प्रकाशन हुआ था उन्नीस सौ बीस में। अठारह का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रेमचंद ने हंस का प्रकाशन कब शुरू किया था? तो जो मुंशी प्रेमचंद है इनके द्वारा आपको याद रखना है हंस का प्रकाशन किया गया है। क्या है ये? पत्रिका है। कब इसका प्रकाशन किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। उन्नीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाना था। अगला क्वेश्चन है, शिवसिंह सरोज का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो जो शिवसिंह सरोज ग्रंथ है इसका जो प्रकाशन वर्ष होगा तो ये था विकल्प बी सन उन्नीस सौ तिरासी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, ये ग्रामर के क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन है आठ, कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने माना है? तो ये माना था विकल्प सी डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा कबीर के लिए एक प्रसिद्ध कथन कहा गया है, या इनकी भाषा को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या माना है, ये प्रश्न आप बताइए। अगला क्वेश्चन है नौ, ये भी मिलान वाला प्रश्न था। इसमें पूछा गया है सू, जो सूफी रचना है और सूफी रचनाकार, इनका मिलान हमें करना था। तो चलिए मिलान कर लेते हैं। तो जो मृगावती रचना है तो ये बताना है किसकी थी, तो ये हो जानी थी कुतुबन की। ठीक है, मधुमालती तो ये हो जानी थी मंझन की, और जो चंदायन है ये मुल्ला दाऊद की रचना हो जानी थी, और जो अखरावट है तो ये जायसी की रचना हो जानी थी। तो यहाँ पर जो मिलान कर लेते हैं, ए का चार ये यहाँ पर है, तो इस प्रकार से ये प्रश्न, ये जो विकल्प है सी बिल्कुल सही हो जाना था। मृगावती कुतुबन की, ठीक है। उसके पश्चात जो मधुमालती थी ये मंझन की दो का पाँच, चंदायन मुल्ला मुल्ला दाऊद की तीन का दो, और जो अखरावट है जायसी की चार का एक सही हो जाना था। सी सही विकल्प था यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है दस, इसमें पूछा गया था स्थायी भाव और रस का मिलान कीजिए। तो चलिए मिलान कर लेते हैं। तो जो रौद्र रस है इसका स्थायी भाव क्या होगा, तो ये हो जाना था क्रोध, अद्भुत का विस्मय, शांत का निर्वेद और विभत्स का जुगुप्सा। तो इस प्रकार से जो यहाँ पर मिलान देख लेते हैं कौन सा सही होगा। ए का चार दो जगह है बी और डी में, फिर है अद्भुत का विस्मय, ये आपका दो का एक यहाँ पर, तो इस प्रकार से ये सही हो जाना था डी। आगे जो शांत का निर्वेद था तीन का दो और विभत्स का जुगुप्सा चार का तीन, डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है ब्रजभाषा का स्वर्णयुग है, तो बताना है कि जो ब्रजभाषा है इसका स्वर्णयुग कौन सा माना जाता है। तो ये माना जाता है रीतिकाल को इसका स्वर्णयुग, डी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पहाड़ों में प्रेममयी संगीत रिपोर्ताज किसने लिखा है। तो सबसे पहले तो याद रखिएगा कि जो पहाड़ों में प्रेममयी संगीत है ये किस विधा की रचना है, रिपोर्ताज विधा की रचना है, और किसकी है, उपेंद्रनाथ अश्क की। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर हिंदी की सर्वाधिक बोले जाने वाली बोली कौन सी है। तो जो हिंदी की सर्वाधिक बोले जाने वाली बोली है तो ये हो जाएगी भोजपुरी, सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौबीस, अर्थालंकार के बिना सरस्वती विधवा के समान है। महत्वपूर्ण प्रश्न था दोस्तों ये वाला, इंटरेस्टिंग। तो ये कथन किसका है, तो ये हो जाना था विकल्प डी वेद व्यास का। अग्नि पुराण में इन्होंने ये कथन कहा था।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इस प्रश्न का मुझे कंफर्म उत्तर नहीं मिला है, इसको यहाँ पर भी स्किप ही कर देते हैं। अगर आपको कंफर्म उत्तर आता है तो आप बताइए, मैं नहीं चाहता कि गलत उत्तर दे दूँ आपको। अगला क्वेश्चन है सताइस, पंचम वेद किसे कहा जाता है? तो विकल्पों के अनुसार जो सही विकल्प होना चाहिए तो वो हो जाएगा विकल्प सी, नाट्यवेद को। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस, अंधों का रंगमंच किसे कहा जाता है? तो जो अंधों का रंगमंच कहा जाता है तो ये रेडियो नाटक को कहा जाता है। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनतीस, भारतीय टेलीविज़न को दूरदर्शन का नाम कब दिया गया? तो जो उनतीस प्रश्न है ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। जो भारतीय टेलीविज़न को दूरदर्शन का नाम दिया गया था सन 1975 में दिया गया था। तो यहाँ पर विकल्प में ये नहीं है, तो सही विकल्प हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है तीस, यशपाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो जो हिंदी के रचनाकार है यशपाल, इनका जन्म फिरोजपुर छावनी में हुआ था। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा, जो कि पंजाब में पड़ता है। कई कई जगह जो हिंदी की अगर हम पुस्तकें देखें आकाश पब्लिकेशन की, उसमें भूपल भी दिया है, पर जहाँ तक मुझे लगता है इसका सही उत्तर बी होगा, फिरोजपुर। अगला क्वेश्चन है इकतीस, साधारणीकरण क्या है? तो ये आलंबन धर्म का होता है, तो यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बत्तीस, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ पर की गई थी? जो फोर्ट विलियम कॉलेज है इसकी स्थापना की गई थी कलकत्ता में। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। एक बार आपको फिर से बता दूं, ये जितने भी प्रश्न थे दोस्तों हमने अपनी टेस्ट सीरीज में किए हुए थे, उतने टफ प्रश्न ये नहीं है अगर आपने हमारी टेस्ट सीरीज ज्वाइन की होती तो। अगला क्वेश्चन है तैंतीस, इसमें पूछा गया था उदंत मार्तंड मासिक पत्रिका। पहले तो आपको याद रखिएगा जो उदंत मार्तंड है ये कैसी पत्रिका है? ये है मासिक पत्रिका। और कहाँ से निकलती थी ये? तो ये निकलती थी कलकत्ता से। तो केशवा ने ये प्रश्न भी गलत कर दिया है, हमने इसे भी बहुत बार डिस्कस करा था, पता नहीं आपने कैसे इस प्रश्न को गलत कर दिया। आपने काशी लगाया है, ये काशी नहीं कलकत्ता होगा। अगला क्वेश्चन है चौंतीस, निम्नलिखित पत्रिका और संपादक युगों में कौन सा सही नहीं होगा? तो यहाँ पर जो सही मिलान होना था तो वो हो जाएगा विकल्प बी। जो आनंद कादम्बिनी है ये राजेंद्र अवस्थी की पत्रिका नहीं थी, तो सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाता। हंस प्रेमचंद्र जी की है, और जो प्रताप है ये गणेश शंकर विद्यार्थी की होगी, और जो ब्राह्मण पत्रिका है ये प्रताप नारायण मिश्र की हो जाएगी। इस प्रकार यहाँ पर जो विकल्प बी है सही हो जाता।
अगला क्वेश्चन है पैंतीस, अशोक के फूल नामक निबंध संग्रह के रचनाकार कौन है? तो ये हो जाएगा यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना या निबंध संग्रह इनका है ये। अगला प्रश्न है संस्कृति के चार अध्याय के लेखक कौन होंगे? तो जो रचना है संस्कृति के चार अध्याय, इसके रचनाकार का नाम हमें बताना है। तो ये हो जाएंगे यहाँ पर विकल्प डी रामधारी सिंह दिनकर। अगला प्रश्न है सैंतीस, रीतिकाल को श्रृंगार का नाम किसने दिया था? तो जो रीतिकाल को श्रृंगार काल नाम दिया था ये दिया गया था विकल्प बी विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी के पश्चात सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य किसने संभाला था? ये संभाला था देवीदत्त शुक्ल के द्वारा। सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उनतालीस, संसद से सड़क तक किसकी कविता है? तो ये कविता हो जाती धूमिल की, सुदामा पांडे धूमिल। अगला क्वेश्चन है चालीस, इसमें पूछा गया है शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो ये हो जाएगा यहाँ पर सी, ज्योत्सना इस प्रकार से लिखा जाता है। अगला क्वेश्चन है इकतालीस, इसमें पूछा गया है सुमेल नहीं है, अर्थात सुमेलित कौन सा नहीं है यहाँ पर? तो ये हो जाएगा यहाँ पर विकल्प डी क्षणदा रामधारी सिंह की रचना नहीं है। बाकी जो मिश्र बंधु की हिंदी नवरत्न है, गुलाब राय की मेरी असफलताएं हैं, माखनलाल चतुर्वेदी की साहित्य देवता है। इकतालीस का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बयालीस, आचार्य विश्वनाथ की रचना कौन सी है? तो जो आचार्य विश्वनाथ हैं भारतीय काव्यशास्त्र के लेखक या संस्कृत काव्यशास्त्र के लेखक, इनकी रचना हो जाती विकल्प ए साहित्य दर्पण। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस, इसमें पूछा गया था अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक क्रोचे कहाँ से संबंधित थे या कहाँ के निवासी थे? तो केशवा, इसे इस प्रश्न को भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, तो ये हो जाना था इटली, फ्रांस नहीं इटली हो जाता इसका सही विकल्प। आपको भी बता दूं जो हमने लाई थी पाश्चात्य काव्यशास्त्र की एक वीडियो, उसमें हमने इस प्रश्न को डिस्कस किया था। बी सही यहाँ पर उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चवालीस, इसमें पूछा गया है आचार्य दंडी के अनुसार काव्य गुण कितने हैं? तो ये हो जाएंगे विकल्प डी दस। अगला क्वेश्चन है पैंतालीस, कृष्णा सोबती की संस्मरणात्मक रचना कौन सी है? हम हशमत। क्या है? हम हशमत, विकल्प ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छियालीस, ढूंढाड़ी बोली है, क्या है ये? पूर्वी राजस्थानी की।
अगला क्वेश्चन है सैंतालीस, हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक कौन है? ये प्रश्न तो बहुत ईजी था, तो ये हो जाएंगे विकल्प डी गारसा तासी। आपके लिए छोड़ देता हूँ इसका उत्तर। आपने बताना है कि जो इसके इनकी जो रचना थी गारसा तासी की, उसका नाम बताइए। अगला क्वेश्चन है अड़तालीस, संत काव्य और सूफी काव्य में असमान तत्व कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा सामंत विरोधी। जो संत थे उन्होंने सामंत का विरोध किया था, परंतु सूफी काव्य धारा के कवियों ने इस चीज का विरोध नहीं किया है, ठीक है ना। अड़तालीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बामन ने डैश को काव्य की आत्मा माना है, किसे माना है? तो ये माना गया है रीति को। 59 का सही उत्तर हो जाएगा रीति ए। अगला क्वेश्चन है, कौन सा रस नहीं है? तो जो रस नहीं होगा तो ये हो जाएगा विकल्प ए व्यंग्य। बाकी हास्य, रौद्र और भयानक ये तीनों ही रस होंगे। अगला क्वेश्चन है इकसठ, रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक किसे माना जाता है? बहुत ही आसान प्रश्न था ये वाला भी, गलती तो नहीं होनी चाहिए थी इसमें भी, पता नहीं गलती कैसे कर दी। रस सिद्धांत का आदि प्रवर्तक माना जाता है भरतमुनि को। ए सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। दोहा और रोला के संयोग को क्या कहा जाता है? दोहा और रोला के संयोग को कहा जाता है कुंडलिया। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाता। अगला क्वेश्चन है, कवि प्रिया किसकी रचना है? केशवदास जी की। बी सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, दोहा के विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? ग्यारह। सही विकल्प सी हो जाएगा। छंद पढ़ते समय आने वाली विराम को क्या कहा जाता है? जब छंद को पढ़ते हैं उस समय आने वाले विराम को कहा जाता है यति। अगला क्वेश्चन है, भक्ति काल की सामंत धारा का आरंभ किससे माना जाता है? क्या है प्रश्न? गलत बोल दिया। भक्ति काल की संतमत धारा का आरंभ किससे माना जाता है? तो ये माना जाता है नाथ संप्रदाय से। बी सही विकल्प है यहाँ। अगला क्वेश्चन है, दादूदयाल की वाणी का मुख्य रूप है? तो जहां तक मुझे लगता है यहाँ पर सही विकल्प सी होना चाहिए, पर इसको भी छोड़ देते हैं, दोहा। अगला क्वेश्चन है, ब्रजभाषा में लिखा गया आधुनिक काल का काव्य कौन सा है? उद्धव शतक। बी सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है उनचास, तुलसीदासकृत विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? तो ये हो जाएगी ब्रज।
अगला क्वेश्चन है पचास, इसमें पूछा गया है हिंदी संत काव्य में हंस का प्रतीकार्थ क्या होता है? जो हिंदी संत काव्य है इसमें हंस का प्रतीकार्थ होता है परमात्मा या आत्मा। बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इक्यावन, छायावाद नाम किसने दिया? तो जो छायावाद नाम दिया था सर्वप्रथम तो मुकुटधर पांडे के द्वारा, ये सही विकल्प हो जाता। अगला क्वेश्चन है बावन, धूमकेतु एक ज्योति किनका उपन्यास है? तो ये है नरेश मेहता का, सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन था एक चित्रा सुख किसका उपन्यास है? निर्मल वर्मा जी का, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। ठेठ हिंदी का ठाठ किस विधा की रचना है? उपन्यास विधा की रचना है, और किसकी रचना है बताइएगा आप। अगला क्वेश्चन है पचपन, कामायनी का पात्र मनु पुत्र कुमार किसका पुत्र है? हरिदेव का, बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छप्पन, प्रत्येक बार भिन्न अर्थ लिए शब्द की आवृत्ति वाला अलंकार कौन सा है? यमक। ममट ने कितने काव्य प्रयोजन बताए हैं? तो ये बताए गए हैं छह। अगला क्वेश्चन है अट्ठावन, लक्षणा शब्द शक्ति में प्रधानता होती है लक्ष्यार्थ की। रामचरितमानस के किस कांड में तुलसीदास ने कलयुग का वर्णन किया है? उत्तरकांड में। कबीर शब्द किस भाषा का है? अरबी भाषा का। कबीर का अर्थ होता है महान। हिंदी का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो यहाँ पर होना था भारोपीय परिवार, तो यहाँ पर भारोपीय परिवार नहीं दिया है, तो जहाँ तक मुझे लगता है इसका सही विकल्प होएगा ए या बी में से एक, ठीक है ना। बाकी ऑफिशियल आंसर की आने पर इसका उत्तर पता चल जाएगा सही क्या होगा। अगला क्वेश्चन है बौद्ध धर्म के उपदेशों की भाषा क्या थी? अभी बताया था पीछे, पाली, सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, ग्रीक वासियों ने भारत के लिए कौन सा शब्द प्रयोग में लाया था? तो ये लाया था इंडिया। हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना कब हुई थी? तो जो हिंदी साहित्य सम्मेलन है इसकी स्थापना हुई थी 1910 में। डी ए मतलब ए सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है स्वर संधि कितने प्रकार की होती है? तो जो स्वर संधि होती है ये होती है पांच प्रकार की।
अगला क्वेश्चन है, पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? ब्रज। बाकी अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी है। ये क्वेश्चन यहाँ पर हमने कर लिया था 95। आगे है, नाटक नट लोगों की कला का नाम है। बहुत सुंदर प्रश्न है ये वाला भी। किसका कथन है ये? भारतेंदु हरिश्चंद्र का। सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला है 102, मेलोड्रामा किसके निकट है? तो जो मेलोड्रामा ये होना चाहिए विकल्प ए या सी में से एक। जहां तक मुझे लगता है सी सही उत्तर हो सकता है। बाकी ऑफिशियल आंसर की का वेट कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, जीने की कला निबंध किस लेखक की रचना है? महादेवी वर्मा की। 103 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 104, टीवी सीरियल को हिंदी में क्या कहा जाता है? धारावाहिक। बी सही विकल्प हो जाएगा।